नमस्कार दोस्तों फार्मिंग गुरुज यूट्यूब चैनल माय आपका एक बार फिर से स्वागत दोस्तों चैयार सिरे वाली मोरी बनाना सेखेंगे आपकी सुरू से बहुत डिमांड थी हमने दो शिरे वाली तो बनाई थी जो नाक के उपर दो रसी आ थी वो मोरी तो आप अच्छे से सीख गए लेकिन उसी दिन से आपकी डिमांड थी कि वो मोरी सिखाई ये जिसमें पसू की नाक के उपर चार सिरे आ जाते हैं तो दोस्तो बड़ी कमाल की वीडियो और यह मोरी मुझे भी सबसे ज्यादा पसंद है और यदि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो बिल्कुल ही कोई दूसरी वीडियो आपको देखने की जरूरत नहीं पढ़ेगी तो दोस्तो आईए यह मोरी बनाना सीखते हैं थोड़ा सा ऐसा लगता है कि यह मुझ्किल काम है लेकिन युद्य आपने डंग से इसको देख लिया और डंग से सीख लिया और सीखने वाले और सीखने वाले दोनों की नियकी नियहत यह सो सुछने में कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है तो दोस्तों आईए यह वीडियो शुरू करते हैं इस लेकिन मेरे पास जो यसकी लंबाई netsophone तो यह थोड़ी बड़ी रहेगी यह आप 8 मीटर की लंभाई YEARा इसको को ड्वलो कर लें इस परकार ये इस परकार उस रसी को हम डबल कर लेते हैं तो दोस्तों बड़े आराम से मैं आपको ये मोरी सिखाने वाला हूं समझाने वाला हूं तो इस परकार हम इसको डबल करके ऐसे रख लेते हैं एक बारे तो दोस्तों इस परकार हम इसका एक सिरह पकड़ के इस सिरे को यहां तक नाप लेते हैं और इसको यहां ऐसे पकड़ते हैं और उसके बाद इसको ऐसे करके पकड़ते हैं इस साइड में एक रसी छोटी रहेगी एक बड़ी रहेगी और उसके बाद यह देखिए हम ऐसे इसको पकड़ेंगे और इस साइड से खीचना शुरू करेंगे ऐसे इस छोट है और इस उंगली के बीच में ये इतना निकाल कर पकड़ेंगे ऐसे और अब इसकी लंबाई हम नाप लेंगे बिल्कुल साधान डंग से ताकि आगे हमें कोई दिक्कत ना आए एक और दो दो देशी वासा में इसको बिलात बोलते हैं दो बिलात की इसकी लंबाई हम रखेंगे ये इतनी और इसको यहाँ से ऐसे पकड़ेंगे उसके बाद ये जो दो उंगली हैं इनके बीचसे इस परकार पकड़के हम फिर निकाल लेंगे एक दूसरा सिरा इसको भी लगबग इसके बराबर का ही हम रखेंगे इतना इसको रखेंगे और उसके बाद एक तीसरा सिरा और हमें पकड़ना है ऐसे इसके बराबर करके ये इसका भी साइज हम इसी के बराबर रखेंगे और इसको हम यहाँ पकड़ेंगे ऐसे तो दोस्तो इस परकार ये तीन सिरे हम पकड़ेंगे ये दोनों रसियां अलग हैं ये देख लीजी आप ये ये देखने वाली बात ये देखिए इस परकार आत्म के कुछ सेप होगी एक सिरा ये होगा दूसरा सिरा इन उंगलियों के बीच में होगा ये इस परकार और तीसरा सिरा ये मैंने गुमा कर इसको यहीं पकड़ रखा है ये यहां लास्ट में हम पकड़ेंगे ये देखिए इस परकार आत्म सेप होगी एक पहला सिरा दूसरा सिरा और ये तीसरा सिरा और ये दोनों छोटी और बड़ी ये रसी हैं इस परकार सिर्फ यहां जो गाठ है इसको हम समझ गए तो पूरी बात हमें समझ बाजाएगी ये तीन आत्की ऐसे सेप होगी ये आपने देख लिए उसके बाद ये जो सिरा है इसको हम लेंगे बड़े याराम से देख लें कोई जल्दी ने इसको यहां से ऐसे हम डाल देंगे जो सबसे लास्ट में सिरा यहां पकड़ रखा था ये अलग थी इस सिरे को यहां से पकड़ के ऐसे डाल देंगे और उसके बाद जो ये पहला सिरा था उसको ऐसे डाल देंगे इस परकार आपको समझ मा गई होगी ये पहला सिरा इस सिरे को इधर ऐसे डालेंगे इस सिरे को इधर ऐसे डालेंगे ये इस तरह सेप हो जाएगी और उसके बाद ये जो दो रसियां हैं इनको इसके उपर से और इसके नीचे से लेंगे और इस उंगली और अंगुठे के बीच में इसको पकड़ लेंगे ध्यान से देख लें यही जो देखने वाली बात है ये जो दो सिरे थे ये जो दो सिरे थे इदर जो लंबी रसी बची थी इस रसी को अब हम इस सिरे के उपर से और इसके नीचे से ऐसे और इदर पकड़ लेंगे यहां पकड़ लेंगे उसके बाद इसको जो पहले हमने इदर डाला था इसको थोड़ा ऐसे खिसका लेंगे अब ये जो बीच वाली उंगलियों में था इसको इसके उपर से और ये जो सिरा था इसके उपर से और इसके अंदर से हम इसको निकाल लेंगे इस परकार अब इस मुठी को खोल देंगे और इनको अमारी ये है एक गांट लग जाएगी इसको यहां टाइट कर लेंगे सारी एके करके इसको हम टाइट कर लेंगे तो इस परकार ये टाइट हो जाएगा और बहुत ही सुन्दर गांट ये लगने वाली इस परकार जल्दबाजी करेंगे तो दिक्कत आएगी, समझने और सीखने के समय जल्दबाजी ने करें तो बहुत अच्छा रहेगा तो इस परकार ये बहुत अच्छी गांट हमारी लग जाएगी, एक फूल बन जाएगा ये ये इस परकार बन जाएगा, ये देखिए ये इसको इस परकार अब टाइट कर लेंगे तो ये गांट बन गई, ये कुछ ऐसी दिखाई देगी, अब इसको पूरा टाइट कर लेंगे ये पूरी सेप आ गई इस परकार का ये कुछ से बन जाएगा इसको टाइट करने के बाद है अब उसके बाद बात आती है अगली गाट की ये इतनी बात आपको समझ मा गई होगी समझ मैं नहीं है तो जल्दी नहीं करें दोबारा वीडियो को स्किप्ट करके देख सकते हैं उसके बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा उसके बाद हमें जो बीच वाली गाट है उसके साथ उसको उदर पकड़ना है और बीच वाली का हमें कैसे पता चलेगा ये देखिए यही है समझने वाली बात जो बीच वाली गाट है बीच वाली जो रसी है इसको हम इदर रखेंगे और ये दो जो रसी हैं इन से अब आगे हमारी मोरी बनेगी तो इसको वैसे तो अच्छा तो रहता है कि किसी चीज में हमें टाक दे और उसके बाद बात करें लेकिन यहां मैं टाकता नहीं हूँ इसको मैं पैर में फसा लेता हूँ इस परकार है पैर में फसाने के बाद ये जो दो रस्यां बची इसको मैं इस परकार पैर में फसा लेता हूँ इसके बाद ये जो दो रस्यां बची राइट एंड में उसको लेंगे और उसको यहां ले आएंगे इस परकार है यहां लाने के बाद इसको नीचे करेंगे और यह जो दो रसी थी एक छोटी और एक बड़ी इनको इसके उपर रखेंगे ऐसे यहां अब यह दूसरी गाट है इसको समझने वाली बात है जो आपके राइट एंड में थी उसको इसके नीचे लेकर आएंगे और यहां रखेंगे ऐसे कुछ जगह छोड़कर इस परकार यहां रखेंगे और उसके बाद यह जो बड़ी रसी थी उसको इसके अंदर से पहले निकालेंगे हमें इस परकार इसको नीचे रखिया इसको राइट एंड वाली को नीचे रखा इन दो रसीों को इसके उपर रखा यहां और जो सबसे बड़ी रसी थी पहले उसको निकालेंगे उसको इसके अंदर से निकालेंगे ऐसे अंदर से निकाल कर हम इसको यहां से निकालेंगे यह जो एक रिंग बन गया था इसको नीचे हमने निकाला जब है इसमें से इसको निकाल लेंगे पूरी रस्षी को और निकाल के टाइट कर देंगे थोड़ा सा और उसके बाद जो एक छोटी रस्षी थी इसको निकाल लेंगे इसके अंदर से यहां से निकाल कर इसको ऐसे निकाल देंगे और टाइट कर लेंगे यह ऐसे टाइट हो जाएगी इस परकार उसके बाद देखते ही यह जो सिरात में पकड़ के रखा था इसको हम यहां से ऐसे करके ऐसे गुमा लेंगे दुबारा देख लें ये गाठ आपने लगा ली होगी पहले बड़ी रसी निकाली हमने उसके बाद ये छोटी रसी निकाली उसके बाद ये जो हमने पकड़ के रखा था इसको ऐसे करके ऐसे देख लें और ऐसे करके पकड़ लेंगे इस प्रकार है अब उसके बाद इस मोरी में कुछ नहीं बचता है इसको देख लेंगे डंग से थोड़ा सा तो ये जो दो सिरे थे लंबा और छोटा और उसके बाद ये लेफ्ट हैंड साइड में हमने छोड़ दिया था एक सिरा एक को हमने ये लंबी भी और ये छोटी भी और उसके बाद इन दोनों रस्यों को हमें इस में से निकाल लेंगे ये जो मैंने पकड़ के रखा था ऐसे जो गुमा के रखा था थोड़ा सा डिला करने जल्दी निकालने के लिए इस परकार ये छोटे वाली निकल गई और अब ही ये ज ये जो शिरा है इस शिरे को भी इसके अंदर से निकाल लेते हैं और हमारी मोरी अब बन कर तैयार हो जाएगी ये निकल गया इसमें से यह निकालने के बाद इसको टाइट कर लेंगे कहीं कोई गांट लगी तो इसको सीधा कर लेंगे और यह अब इसको हमें टाइट कर लेते हैं इस परकार पूरा टाइट कर लेंगे ताकि कहीं कुछ डिला नहीं रहे इस परकार यह अमारी मोरी अब बनकर तयार है इसको हमें अपने पसु को पेना सकते हैं और दोस्तों पेनाने का इसका जो तरीका है जो पेनाने का इसका डंग है ये जो फूल है ये बार की तरफ रहना चाहिए और ये सिरा अंदर की तरफ रहना चाहिए पिर जो नीचे की यह दुम्हा भी पहना के भी आपको दिखाऊंगा एक बार टेस्टिंग के लिए देख लेते हैं यहां से पसू का मुँ अंदर जाएगा इसमें इस परकार इसको चेक कर लेते हैं एक बार कि यह कैसी बनी तो दोस्तों यह इस परकार यह चारों रसियां सी दियाएंगी जल्दी करेंगे तो गड़बड होगी थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि मुश्किल है इस परकार इसको हम चेक कर लेते हैं यह नीचे चला जाएगा और यह चारों रसियां उपर आजाएंगी इस परकार पसू के और ये फूल दोनों बाहर है बंदने के तरफ है अब इसको यहाँ जब हम लेकर जाएंगे पीछे गर्दन में ये गर्दन में बंद जाएगी और ये पशू के नीचे बंदने के लिए काम आएगी अभी आप वीडियो में इसको बंद तेवे भी देखेंगे ये चैरों रश्याशी दे रहनी चाहिए और ये फूल दोनों बाहर के तरफ आएंगे तो दोस्तों इस प्रकार ये वीडियो थी अभी मैं पशू को पहना के भी दिखाऊंगा साइड में आपको दिखाई देगी वीडियो आपको कैसी लगी चैर सिरे वाली मोरी यदि आप प्रप्र पेहली बार आये तो चैरुकि हम ऐसी वीडियो चैरल पर लेकर आते रहते हैं और यदि आपने चैरल को पहले सब्सक्राइब कर रख़ा है तो लाइक और शेर जरूर करें ताकि आम पसु पालकत गये बात पहुंच सके अपनी वार्ण को विराम देता हूं दन्य जे वाद, जे हिंद, जे जवान, जे किसान.